चलिए, हम लोग गोपाल तापनी उपनिषद उपनिषद पढ़ रहे हैं, जो कि एक संवाद है ब्रह्मा जी के बीच में और कुमारों के बीच में, सनत कुमारों के बीच में। अब ये जो हम लोग ने बुक उठाई है, ये इसलिए पढ़ रहे हैं क्योंकि जो गोपाल मंत्र, जो अष्ट एटीन सिलेबल मंत्र है, जो भगवान कृष्ण का है, जो भगवान तक हमको ले जा सकता है, जिसके बारे में बहुत गोपनीयता कही भी गई है, लेकिन गोपनीय है भी नहीं। मंत्र उनको दिया जाता है जो बहुत पहले भगवान का नाम लेकर के जिनकी आचरण, खान पान, आहार शुद्ध हो गया हो, तो वो लोग जो होते हैं इसके अधिकारी होते हैं इस मंत्र के, तो उनको ये मंत्र दिया जाता है। ये मंत्र अपने आप में पावरफुल है क्योंकि साक्षात ब्रह्मा जी से आया है और ब्रह्मा जी कहते हैं ये मंत्र मुझे साक्षात भगवान से मिला है। जब मैंने भगवान को बहुत प्रार्थना की थी कि किस प्रकार से मैं सृष्टि का निर्माण करूं, जब हम भागवत पढ़ते हैं, श्रीमद् भागवत, तो हमेशा ब्रह्मा जी प्रकट होते हैं। तो ब्रह्मा जी पूछ बोलते हैं कि जब मैंने भगवान से प्रार्थना की कि मैं इस सृष्टि का निर्माण कैसे करूं और ऐसे मैं निर्माण करना चाहता हूं हे प्रभु कि मुझे कोई अहंकार भी ना आवे और ये जो मेरी जो इच्छा है कि मैं आपकी सेवा करूं, ये ऐसी ही कि ऐसी निष्काम बनी रहे। तो भगवान ने उनके हृदय में सारा ज्ञान प्रकट किया। ये सब हम जानते हैं, भागवत जब हमने पढ़ा है पहले श्लोक में यही बात कहते हैं कि भगवान ने ज्ञान तेने ब्रह्म हृदय आदि कवि, इस लाइन में भगवान ने पूरा ज्ञान ब्रह्मा जी के अंदर प्रकट किया है और ब्रह्मा जी को आशीर्वाद दिया है कि तुम मेरी आज्ञा से सृष्टि का निर्माण करो और मैं तुम्हें आशीर्वाद देता हूं कि तुम इस सृष्टि में नहीं फंसोगे। सृष्टि के निर्माण करते हुए भी तुम नहीं, तुम्हें कुछ नहीं होगा और तुम अहंकार रहित होगे और तुम जैसे अभी अमल हो ऐसे के ऐसे ही तुम रहोगे। तो जब हम गोपाल तापनी उपनिषद पढ़ते हैं तो उसके अंदर ब्रह्मा जी जाकर के सनत कुमारों को यही कहते हैं कि ये मंत्र साक्षात मुझे वहां से ही आया। हम और जब इसके डिटेल में जब जाते हैं तो डिटेल में शिव जी ने भी इसी मंत्र को जप किया है भगवान के रास में गोपी भाव पाने के लिए। तो ये जो मंत्र अपने आप में बहुत पावरफुल है। ये मंत्र अभी तो केवल गोपाल तापनी के के अनुसार आप लोग देखेंगे तो केवल ऐसे लगेगा कि केवल ब्रह्मा जी सनत कुमार को दे रहे हैं, लेकिन नहीं, भगवान से चला ब्रह्मा जी को, ब्रह्मा जी से चला सनत कुमार को, सनत कुमार जी से चला नारद जी को। यही परंपरा हमेशा चलती है। ये चार इंपॉर्टेंट लोग हैं इसके अंदर। और उसके बाद ये मंत्र सभी संप्रदायों में गया है।
ये जब मंत्र शुरू होता है, जब ये गोपाल तापनी उपनिषद जब शुरुआत करेंगे तो इसमें सरस्वती माँ बोल रही हैं, उनका नाम है श्रुति। वो बोलना शुरू करती है कि ब्रह्मा और सनत कुमार का संवाद क्या है। तो ये जो सरस्वती है ये सभी संप्रदायों में है, इसीलिए ये मंत्र 18 सिलेबल मंत्र जो आप लोगों को मिला, इसको हम गोपाल मंत्र कहते हैं। ये मंत्र हर एक संप्रदाय में, और केवल वैष्णव संप्रदाय में ही है ऐसा नहीं है, ये शाक्त संप्रदाय में भी होता है ये मंत्र, ये शैव संप्रदाय में भी ये मंत्र का उच्चारण होता है। सनत कुमार को ये मंत्र मिला ब्रह्मा जी से। सनत कुमार ही कार्तिकेय बनकर के प्रकट हुए शिव जी के कुल में। तो ये मंत्र उस कुल में इस प्रकार से गया। ये मंत्र शिव जी ने किया, शिव जी ने दत्तात्रेय को दिया। तो इसका जो मेन इंपॉर्टेंट जो इस मंत्र का, चाहे इसको आप कृष्ण गायत्री कहो, चाहे इसे आप गोपाल मंत्र कहो, अट्ठारह अक्षरों वाला मंत्र कहो, अठारह, या गोपाल मंत्र कहो, इसका मेन जो भाग होता है वो होता है उसका बीज मंत्र क्लीम। इसी के अंदर सारी शक्ति समाई हुई है और इसी क्लीम से पांच अक्षर प्रकट होते हैं, पांच और वो भगवान के फॉर्म प्रकट होते हैं। और एक एक फॉर्म जो है भगवान का एक एक जो रूप है प्रकट होता है, उसमें अलग अलग भाव प्रकट होते हैं। इसी अष्टादशा इसी अष्टादश अक्षर मंत्र को चैतन्य महाप्रभु ने कहा, लेकिन उसमें कि केवल क्लीम गोपीजन वल्लभाय, केवल इस मंत्र को कहा और उसको दस अक्षर का बना दिया। तो यही मंत्र बेस है, दस अक्षर का भी हम कह सकते हैं, और यही मंत्र जो है अष्टादश अक्षर मतलब एटीन सिलेबल मंत्र, ये जो है ये आप लोगों को मिला है। इसमें सारी की सारी शक्ति निहित है। सकामता से निष्कामता की ओर ले जाने वाला ये मंत्र अपने आप में बहुत ही पावरफुल है। हम लोग अब इस मंत्र का जो है हिस्ट्री कहाँ से आई, कैसा आया, अब हम लोग उसका श्रवण करते हैं। तो मैं अभी आज से शुरू करेंगे, इसमें बहुत सारे श्लोक हैं, तो ये पूरी बुक मैं पढ़ूंगी, हो सकता है दो तीन क्लास लगे, लेकिन हम लोग इसको एक साधना जैसे इसको हम लोग कंप्लीट कर देंगे। चलिए। सच्चिदानंद रूपाय कृष्णाय क्लिष्टकारिणे नमो वेदांत वेद्याय गुरुवे बुद्धि साक्षिणे। मैं इसका पहले इंग्लिश ट्रांसलेशन जो लिखा हुआ है वो पढ़ देती हूँ, फिर उसको हिंदी में हम लोग और अच्छी तरह से समझते हैं।
I offer obeisances to Krishna, the form of eternity, knowledge and bliss, whose every act is wonderful, who is the object of knowledge identified by Vedanta, and who is the Guru, the witness present in the intelligence. कहते हैं भगवान जो गुरु रूप में साक्षात प्रकट है, हम उन कृष्ण को नमस्कार करते हैं। गुरुवे नमो वेदांत वेद्याय। वेदांत भगवान श्री कृष्ण, जब हम भगवत गीता पढ़ते हैं तो भगवान कहते हैं मैं ही वेद हूं, मैं ही वेद को जानने वाला हूं, वेदांत मैं ही हूं। वेदों के द्वारा जाना किसको जाता है? अगर हम वेद पढ़ते हैं तो वो सारा ज्ञान उससे जानना किसको है, वो सारे ज्ञान का अंतिम लक्ष्य क्या है? सारे वेदा वेदों का जो निचोड़ है उसको कहते हैं वेदांत, अंतिम एंड ऑफ वेदास। तो वेद का अंत वेदांत। भगवान ने गीता में एकदम कह दिया मैं ही हूं वो, मैं ही वेद हूं, वेद का लिखने वाला भी मैं ही हूं, वेद को जानने वाला भी मैं ही हूं, वेद से जिसको जाना जाता है वो भी मैं ही हूं। यहां पर भी जब ये श्लोक प्रारंभ हुआ सेम बात कह रहे हैं, नमो वेदांत वेद्याय, जिसको वेदों के माध्यम से जाना जाता है हम उनको नमस्कार करते हैं। और ये कैसे हैं? गुरुवे, ये गुरु रूप में प्रकट हैं, हम इनको नमस्कार करते हैं। बुद्धि साक्षिणे, ये हमारे बुद्धि की साक्षी रूप में खड़े हैं, हम इनको नमस्कार करते हैं। और ये कैसे हैं? इनका विग्रह क्या है? सच्चिदानंद रूपाय, सच्चिदानंद, ये इनका रूप है, इटर्नल सत्य, सनातन सत्य, आनंद रूप। सो सत चित आनंद, यही भगवान का स्वरूप है। और क्या है ये? कृष्णाय, ये भगवान कृष्ण है। और अक्लिष्ट कारिणे, ये सारे जो क्लिष्ट जीवन जीवन में जो तकलीफें हैं, जीवन की जो परेशानियां हैं, उनको ये दूर करने वाले ये साक्षात भगवान कृष्ण, हम इनको नमस्कार करते हैं।
आगे कहते हैं, सच्चिदानंद रूपाय कृष्णाय क्लिष्ट क्लिष्ट कारणे नमो वेदांत वेद्याय गुरुवे बुद्धि साक्षिणे। अगले श्लोक में कहते हैं, ओम मुनियो ह वै ब्राह्मण ऊचुः कः परमो देवः कुतो मृत्युर्विभेति कस्य विज्ञानेनानिखल अखिलं विज्ञातं भवति केनेदं विश्वं संसरति। अब जितने मुनिजन थे, मतलब सनत कुमार इत्यादि, वो पूछ रहे हैं। पहले उन्होंने ओम कहा, फिर ओम कह करके पूछते हैं कि ब्रह्मा जी से पूछ रहे हैं कि कौन सबसे बड़े हैं, ये आप बताइए ब्रह्मा जी कि को परमो देवः, परम देव कौन है, कुतो मृत्युर्विभेति, मृत्यु किससे घबराती है, कस्य विज्ञानेनम अखिलम विज्ञातम भवति, किसको सारा ज्ञान है और किसके शरण में जाकर के इस ज्ञान का हमको भी ज्ञान होगा। केनेदम विश्वम संसरति, कि ये जो विश्व, ये जो संसार चल रहा है, घूम रहा है, फिर रहा है, हो रहा है, प्रकट हो रहा है, चला जाता है, ये कौन कर रहा है? तो उस परम देवता के बारे में आप हमें बताइए। तो कुमारों ने जाकर के ये प्रश्न कहा, तो सुन करके ब्रह्मा जी बड़े प्रसन्न हुए। तो यहाँ भी ब्रह्मा जी गुरु का रूप लेते हैं। ब्रह्मा जी के हृदय में साक्षात भगवान ने प्रकट किया है सब, और ब्रह्मा जी अभी ज्ञान दे रहे हैं। भागवत का ज्ञान उन्होंने शुकदेव को दिया, इस मंत्र का ज्ञान सनत कुमार को दे रहे हैं। सनत कुमार ने इसको सनत कुमार संहिता में नारद जी को दिया। इस प्रकार से ज्ञान का प्रसारण हुआ। तो क्या कहते हैं ब्रह्मा जी, तदु होवाच ब्राह्मणः कृष्णो वै परम दैवतम गोविंदा मृत्युर्बिभेति गोपीजन वल्लभ ज्ञानेन तत्ज्ञानम भवति स्वाहा येदम संसरतिति। कहते हैं आपने जो प्रश्न कहा उसका उत्तर यह है, कृष्ण ही परम देवता है और गोविंद है जिनसे मृत्यु भी घबराती है। और ज्ञान किससे होगा? कहते हैं अरे गोपी जन वल्लभ, इन्हीं से सारा ज्ञान तुमको प्राप्त होगा। और संसार किससे चलता है? स्वाहा, इससे संसार चलता है। अब देखिए इस इसमें ही उन्होंने सारे भगवान के रूप बता दिए। कृष्ण, अब आप लोग सुनिए, जो गोपाल मंत्र मिले थे उसके पांच पार्ट हैं, उसमें से एक नाम आता है कृष्ण, कृष्ण ही परम देवता, कृष्णाय गोविंदाय। गोविंद वो है जिससे मृत्यु घबराती है। गोपीजन वल्लभाय, गोपीजन वल्लभ वो हैं जिनसे सारा ज्ञान प्राप्त होता है। स्वाहा, स्वाहा से संसार चल रहा है, संसार में जो कुछ भी आ रहा है जा रहा है, ये स्वाहा का ही, स्वाहा की वजह से ही हो रहा है। तब आगे जाकर के वो लोग पूछते हैं कुमार जन, कुमारगण, तदुहोचुहु कह कृष्ण गोविंदश्च कोसाविति गोपीजन वल्लभ कह का स्वाहेति। कहते हैं, आप लोग समझ गए होंगे क्या पूछ रहे हैं अब। कहा कृष्ण, कृष्ण कौन है? आपने भी नाम लिया, आपने कहा कृष्ण, तो ये कृष्ण कौन है? आपने कहा गोविंद, गोविंद से मृत्यु डरती है, ये गोविंद कौन है? आपने कहा गोपीजन वल्लभ से सारा ज्ञान मिलता है, ये गोपीजन वल्लभ कौन है? और स्वाहा से ये संसार चलता है, ये स्वाहा क्या है, ये बताइए आप। तो जब आप लोगों को दीक्षा मंत्र मिलता है, जब ये दीक्षा मंत्र मिला तो दीक्षा मंत्र के साथ साथ इसका अर्थ आप लोगों को थोड़ा थोड़ा बताया गया था। कृष्ण कौन है, गोपीजन वल्लभ कौन है, गोविंदा कौन है, और बीज मंत्र का अर्थ क्या है, ये सब थोड़ा बताया गया था। अब जो है इसको हम लोग और इसकी डिटेल में जाएंगे। ये जो मंत्र है, मैंने आपसे पहले ही कहा, सकामता से निष्कामता की ओर ले जाने वाला है। जितने केवल वैष्णव ही नहीं, शाक्त संप्रदाय के भक्त भी इस मंत्र को पाने की इच्छा रखते हैं, चाहे वो शैव संप्रदाय हो, जो असल जो, जो जिनमें कोई भेदभाव नहीं है, you know, ये जब इस लेवल पे कोई पहुंचता है, उसके मन की स्थिति देवी देवताओं में भेद करने वाली नहीं होती। हमारे गुरुजी ने कभी सिखाया नहीं हमें, सबको रिस्पेक्ट देना है। अब आपके अंदर एक ग्रीड है, आपके अंदर एक लोभ आया है भगवान श्री कृष्ण को पाने के लिए, आपके अंदर अनन्य भक्ति का एक लोभ आया है, उसको पूरा करने के लिए ये मंत्र, इस मंत्र से बढ़कर के कोई नहीं है। मैं बचपन से ही शाक्त बैकग्राउंड से हूँ, आप लोग को जान, आप लोग जानते हैं। लेकिन श्री कृष्ण का प्रेम जब आने लगा, हृदय में जब प्रकट हुआ और जब भूख बढ़ गई कि यही मेरी भक्ति है, कोई कहीं भी किसी भी देवी देवता के पास ले जाओ लेकिन मन ही नहीं लग रहा। अब कोई भी मंत्र कुछ भी दे रहे हैं, मुझे बड़े बड़े मंत्र आते थे, कोई भी मंत्र दे दो लेकिन मन ही नहीं लग रहा उन मंत्रों में। घूम घूम करके मन केवल कृष्ण भगवान के पास आ रहा है। अलग ही प्रेम, अलग ही बात। जब मेरे पिताजी और उनके गुरुदेव वो समझ गए। मैं यहाँ न्यूयॉर्क में रहती थी, तो उस समय पर मेरे पिताजी उज्जैन गए हुए थे, मेरे, मेरा बेटा होने वाला था। उज्जैन में उनको गुरु मिले, उज्जैन में एक डबराल जी, जो मैंने आप लोगों से कहा कि ये सारी परंपराएं जो है, ये मंत्र चला, हम लोग देखते हैं कि वैष्णव परंपरा अलग है, शैव परंपरा अलग है, शाक्त परंपरा अलग है, लेकिन मेरी जर्नी जो हुई है उसमें हम लोग सब कनेक्टेड हैं, कोई ऐसे अलग अलग नहीं है। मंत्र तो वही जप रहे हैं सब लोग, तो हम परंपराओं में झगड़ा करें ये बात सही नहीं है, हम संप्रदायों में झगड़ा करें ये बात सही नहीं है। ये सेम बात मुझे जाकर के जब मैं राजेंद्र जी के पास गई थी क्लैरिफिकेशन के लिए, तो उन्होंने भी कहा कि चार संप्रदाय हैं अगर वैष्णव के, तो चारों में कोई ऊपर नीचे नहीं है। चार संप्रदाय, जैसे गाय के चार थन हैं, उसमें से दूध निकल रहे हैं, हर थन में से वही दूध निकलेगा। तो ये संप्रदायवाद, ये देवी देवतावाद, डेमीगॉड, ये सब सिस्टम से आपको ऊपर उठना चाहिए, तो आप ये जो बेस है ना, ये मंत्र का समझ पाएंगे। ठीक है, तो ये मंत्र जब मुझे मिला, मेरी गुरु परंपरा में मिला, और उसके बाद मुझे कह दिया गया कि अब तुम्हें कुछ और मंत्र करने की जरूरत नहीं है, तुम यही मंत्र करो। और मैं सच कहती हूँ, जो सखी वेश है, जो सखी भाव है, ये मुझे मिला इसी मंत्र की प्रभाव से। मुझे क्या होता है सखी भाव, मुझे दूर दूर तक आइडिया भी नहीं था, लेकिन ये मंत्र की कृपा है, जो गुरुजन की कृपा ऐसे ही हो गई। जब हमें मिला तो हमें नहीं पता था इसका, इसकी क्या वैल्यू है, हमें सच्ची नहीं पता था। जब उनसे मिला, मुझे, मुझ में मैं हमेशा एक ही चीज कहती हूँ, एक ही अच्छी क्वालिटी अगर है कुछ, तो गुरुजन बोल देते थे ये साधना कर ले, तेरे लिए ये ठीक है, तो मैं ज्यादा बिना क्वेश्चन किए मैं लग जाती थी मंत्र में। जब उन्होंने मेरी तड़प देखी कि अब ये कहीं और नहीं रहे, रहेगी, इसका मन कहीं और नहीं है, ये आ गया बस गोविंद के पास, तो इसको हंड्रेड परसेंट इसी में जाना चाहिए, तब ये मंत्र मुझे मिला था। मेरी तड़प से भगवान ने दिलवाया, और दिलवाने के कई साल बाद, कई साल जपे हैं इसको सिंसियरली। पहले तो हम लोगों को अनुष्ठान दिया जाता है कि इतने लाख जपो, लेकिन हमने कई साल जपे जपे जपते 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 जपते, भगवान से प्रार्थना करते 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 करते, फिर जो स्वरूप है वो प्रकट होने लगा। स्वरूप प्रकट होकर के उसकी फिर पुष्टि, फिर जब मैं वैष्णव संतों को मिलने लगी, उनसे बातें करने लगी, उनसे सीखी, तब उन्होंने सिखाया कि स्वरूप आपको मिला आपके गुरुजन की कृपा से, मंत्र आपको मिला आपके गुरुजन की कृपा से, आप अब आप केवल इस स्वरूप जो आपको मिला है उसके अंदर आप जैसे हम हित जी की पढ़ते हैं, हित चतुरासी पढ़ते हैं, ध्रुव बयालीस पढ़ते हैं, चैनिबार की महावाणी पढ़ते हैं, इन सब जो बुक्स हैं इनसे केवल उसकी अब आप पुष्टि कीजिए, बस उन साधनाओं से केवल अपने ध्यान को आप सुदृढ़ कीजिए, इतना ही करना है। ये जो मंत्र आप, जब मैं कहती हूँ कि सिद्ध है ये मंत्र, ये सिद्ध मंत्र आपको मैंने दिया, आप भी सिंसियरली करेंगे, हंड्रेड परसेंट मैं लिख करके दे रही हूँ, जरूर इसका असर आपके चित्त पे होगा और बहुत बहुत तेजी से होगा। ये मंत्र इतना पावरफुल मंत्र, मुझ जैसे को जिसे कुछ नहीं पता था सब रिवील कर दिया, एवरीथिंग, कुछ छुपाया ही नहीं। जो एक कवरिंग जैसा होता है साधना में, you know, जब हम स्पिरिचुअल लाइफ में चलते हैं ना, आंखें बंद होती हैं कई बार, तो एक एक लेयर के जैसे खाली होता है, एक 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 लेयर, एक एक लेयर, हमें लगता है हम अभी पहुंच गए, नहीं, फिर और एक लेयर हटता है, फिर लगता है अरे अब पहुंच गए, नहीं, और एक लेयर हटता है, हटते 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 फाइनली जब सखी भाव रिवील हुआ तब जाके समझ में आया यही सबसे ज्यादा ऊंचा भाव है, इसके अतिरिक्त और कुछ नहीं। अब एक और बात आप लोगों के सामने प्रकट करती हूँ, क्योंकि अब आप मेरे अपने हैं, बार बार लोग प्रश्न करते हैं, मैं ज्यादा खुलती नहीं हूँ। पिछली बार एक प्रश्न आया था कि सखा भाव वालों का क्या, क्या वो सखी भाव में जाते हैं? मैंने आपको अर्जुन का उदाहरण दिया था, लेकिन सच कहूं तो भगवान की जब लीलाएं चलती है ना वहां पर, तो जो सखा भाव में रहते हैं वो भी उनके अंदर सखी का हल्का सा भाव होता है। भगवान जब रूप गोस्वामी की आप बुक पढ़िएगा, चाहे उज्जवल नीलमणि या गोविंद लीलामृत इत्यादि पढ़ते हैं, उनमें उनके सखाओं का मेंशन है। तो सखाओं का जब मेंशन होता है तो सखा, कुछ कुछ सखाओं की कथा ऐसी आती है कि देखो ये सखा गया, सुबल गया, सुबल ने भगवान से, भगवान के कान में राधा रानी का मैसेज दिया। फिर दूसरा सखा गया, उसने उस सखी का मैसेज ला करके दिया जो राधा रानी ने उस सखी को दिया था, सखी ने इस सखा को दिया, सखा ने जाकर के श्री कृष्ण को दिया। तो ये सखा जो है ये सखियों के साथ काम कर रहे हैं, मैसेज पहुंचाने का काम। और भगवान भी मैसेज पहुंचाते हैं इन सखाओं के थ्रू। ये जो सखा होते हैं जो वेरी वेरी क्लोजेस्ट, ये भगवान के प्रिय नर्म सखा इनको कहा जाता है, वेरी वेरी क्लोजेस्ट।
एक जैसे जैसे हम दुनिया में रहते हैं, एक होते हैं हमारे एक्वेंटेंसेस कि हम जानते हैं, हम स्कूल जाते हैं तो बहुत सारे फ्रेंड्स होते हैं, कुछ को हम देखते हैं हाँ हाय हेलो बस, वो भी सखा ही हैं, सुहृत, हमारे वेलविशर हैं, दे आर गुड पीपल. दूसरे एक कैटेगरी होते हैं जिनके साथ हमारा थोड़ा बहुत बातचीत होता है, कुछ कुछ बातें होती बट रेगुलर इतनी नहीं होती, बट होती है बातें, तो वो भी हमारे फ्रेंड हैं, तो वो सखा कैटेगरी में आए। उनसे भी ऊपर एक कैटेगरी होती है कि जिनसे हम थोड़ा ज्यादा खुल मिल, खुल मिल, मतलब घुल मिल जाते हैं, we like them and they know about us, we know about them, उसको कहते हैं प्रिय सखा। लेकिन और एक लेवल का फ्रेंडशिप और आगे होता है, जो एकदम क्लोजेस्ट फ्रेंड होता है, जिनके साथ सीक्रेट शेयर किया जाता है, उसको कहते हैं प्रिय नर्म सखा। समझ में आई? चार लेवल ऑफ फ्रेंड्स। एक है सुहृत, normal, I know them they know me, but ज्यादा बातचीत नहीं है, ठीक है, I like them they like me, हो गया। सुहृत, सखा, सखा मीन्स फ्रेंड, नॉर्मल फ्रेंड, प्रिय सखा गुड फ्रेंड्स, और आगे प्रिय नर्म सखा बेस्ट फ्रेंड्स। बेस्ट फ्रेंड्स क्या काम करेंगे? ये सीक्रेट वाले काम, भगवान से सीक्रेट यहां से वहां, वहां से यहां, वहां से यहां, वहां से। जब गोविंद लीलामृत पढ़ते हैं तो ये जो सखा, ये सखियों के साथ काम करते हैं, उनमें अलग अलग सखियों का नाम आता है। तारा देवी सखी, चित्रा सखी, ऐसे ऐसे अलग ललिता सखी, अलग अलग देवी सखियों का नाम आता है। तब आपको समझ में आएगा, अच्छा ये सखा भी सखियों के यूथ में है। तो ये जो प्रिय नर्म सखा होते हैं, जो सखियों के साथ साथ काम करते हैं, ये भी सखी भाव में ही आता है, लेकिन इनका जो स्वरूप है वो, वो कैसे दिखाई देता है? वो सखा जैसा दिखाई देता है। समझ में आ रही बात? This is the closest circle. तो हमने अर्जुन का समझा सखा सखी भाव, हमने शिवजी का समझा सखी भाव, और हमने गोप सखाओं का सखी भाव इस प्रकार से अलग अलग ग्रंथों में प्रकट हुआ है। वो भी सखियों के यूथ में बैठ करके रह करके भगवान का कार्य करते हैं, भगवान की प्रसन्नता के लिए करते हैं। और फिर सखियां तो आप जानते ही, उनकी तो यूथ है ही। वो भी हम लोग धीरे धीरे जैसे हम आगे बढ़ेंगे, पहले अब ये मंत्र समझ लेंगे, फिर हम जैसे आगे बढ़ेंगे। ध्रुव ध्रुवदास जी की बयालीस लीला specially one of the best books ever है, जो पूरे इन बातों को अच्छी तरह से समझाती है। जब आप वहां जाएंगे तो समझ में आ जाएगी। ठीक, चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं। तो कृष्ण कौन है? कुमारों ने पूछा, कृष्ण कौन है, गोविंद कौन है, गोपीजन वल्लभ कौन है, और स्वाहा क्या है? सिंपल आंसर आप लोग कैसे याद रखोगे? कृष्ण कौन है? उन्होंने पूछा ना, का परम देवता? कृष्ण परम देवता है। सिंपल आंसर फर्स्ट, कृष्ण परम देवता है। गोविंद कौन है? गोविंद वो है जिनसे मृत्यु डरती है।
गोविंद जिनसे मृत्यु डरती है। गोपीजन वल्लभ कौन है? जिनसे सभी प्रकार के ज्ञान प्राप्त हो जाएंगे, विशेष ज्ञान। स्वाहा क्या है? स्वाहा से ही ये संसार चलता है। ये सिंपल फर्स्ट लेवल का क्वेश्चन आंसर। कृष्ण कौन? परम देवता। गोविंद कौन? जिससे मृत्यु डरती है। गोपीजन वल्लभ कौन? जो सारा ज्ञान दे देंगे। स्वाहा क्या? जिससे ये संसार चलता है। तो ये एक हुआ। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। तानुवाच ब्राह्मणः पापकर्षणो गोभूमि वेद विदितो विद विदिता गोपीजन विद्या कला प्रेरकस तन्मया चेति सकलम परम ब्रह्मैव तत्। कृष्ण कहते हैं, अभी अब दूसरा दूसरा आंसर दे रहे हैं ब्रह्म, ब्रह्मा जी। उन्होंने फिर से पूछा कृष्ण कौन है, तो बता रहे हैं, तो कहते हैं पाप कर्षणो, कहते हैं कृष्ण वो है जो सभी पापों का नाश कर देते हैं। अब एक और अर्थ निकला कृष्ण, जो सभी पापों का नाश कर देते हैं। गोविंद कौन है? गो कहते हैं गो भूमि वेद विदितो, जो गोविंद वो हैं जो गायों के, गायों को आनंद देने वाले हैं। गो भूमि लिखा है यहाँ पर, भूमि, भूमि यानी पृथ्वी, जो पृथ्वी को आनंद देने वाले होते हैं। और ये बात वेद भी जानते हैं, वेदों को भी जो जानने वाले हैं। भगवान ने कहा मैं ही वेद हूं, तो वेदों को जानने वाले जो हैं, पृथ्वी को जो जानते हैं, गायों को जो जानते हैं, उन्हीं को कहा गया गोविंद। ठीक है, आगे बोलते हैं तो गोपीजन वल्लभ कौन है? ये प्रश्न आया था ना, गोपीजन वल्लभ कौन है? तो कहते हैं गोपीजन विद्या कला प्रेरकस तन्मय तन्माया चेति। कहते हैं गोपीजन वल्लभ वो हैं जो सभी विद्या और सभी कला को प्रदान करने वाले हैं। विद्या और कला, कला से कई अर्थ होते हैं। एक होता है आर्ट्स, है ना, तो कला।
अब ये जो कला है या ये जो ज्ञान है हमारे अंदर, ये हमारे अंदर कहाँ से प्रकट होता है? या तो हमारी बुद्धि से प्रकट होता है, ठीक है, तो दो, या तो हमारी बुद्धि में प्रकट होता है या तो हमारे कॉन्शियसनेस में, हमारे हार्ट सेंटर में, वहां से प्रकट होता है। तो ज्ञान और कला, ज्ञान हमारी बुद्धि से प्रकट होगी, कला हमारे अंदर है। जैसे कोई संगीत कर, कोई गाता है तो गाने की कला है, कोई खाना अच्छा बनाता है, खाना बनाने की कला है। लेकिन ये कला अगर किसी को गाना आता है, गाने की कला आ रहा है किसी को, मतलब गाने की कला, ऐसा शास्त्रीय संगीत आती किसी को समझो, तो वो कला के लिए बुद्धि भी तो चाहिए। बिना बुद्धि के वो कला काम नहीं करेगी, बिना विद्या के वो कला काम नहीं करेगी। तो गोपीजन वल्लभ वो हैं जो विद्या भी देते हैं और कला भी देते हैं। हमें संसार में रहने के लिए ये दोनों चाहिए, विद्या भी और कला भी। कला का अर्थ है एक्सपर्टीज। आप फाइनेंस में हैं तो आपको फाइनेंस की कला आती है, वो कला उसको कैसे अप्लाई करना है उसका विद्या आपने ली है तो ही आपको आती है। तो विद्या और कला ये चाहिए ही चाहिए संसार में। तो ये दोनों देने वाले कौन है? कहते हैं गोपीजन वल्लभ। और स्वाहा कहते हैं, स्वाहा तो उनकी शक्ति है, माया या योग माया, ये उनकी शक्ति है। ये संसार जो चल रहा है, क्योंकि पहले कहा था ना संसार चल रहा है स्वाहा से, तो ये स्वाहा जो है वो इनकी योग माया है। उसी योग माया के शक्ति के कारण ये संसार अपने आप चल रहा है। तो अब कृष्ण के अभी ये वो वही जो जो आपका मंत्र है क्लीम कृष्णाय वाला, उसमें अभी ये जो अक्षर है कृष्ण, गोविंद, गोपीजन वल्लभ और स्वाहा, यही अक्षर है और कुछ अक्षर नहीं ना। क्लीम अर्थ है बाद में, क्लीम काम बाद में करेंगे। कृष्ण, गोविंद, गोपीजन वल्लभ, स्वाहा, इसी का और दूसरा अर्थ निकाला आप ब्रह्मा जी ने। कृष्ण कौन? जो पापों का हरण कर ले। गोविंद कौन? जो वेद जानने वाले हैं, जो गायों को जानते हैं, जो भूमि को आनंद देने वाले हैं, जो वेदों के अंदर हैं, जो भूमि को आनंद देने वाले हैं, जो गायों को आनंद देने वाले हैं, वो है गोविंद। और गो, और गो से जो गाय आता है ना, गो, गो से और एक अर्थ होता है जो हमारी इंद्रियां और हमारा मन। तो गोविंद कौन है? इंद्रियों को आनंद देने वाले, मन को आनंद देने वाले।
भूमि को आनंद देने वाले, और वेदों के अंदर जो है वो गोविंद है। ये उनका दूसरा अर्थ हो गया। और तीसरा था गोपीजन वल्लभ। गोपीजन वल्लभ यानी कि सारी कलाएं, सारा वेद जिनसे प्रकट होता है वही है गोपीजन वल्लभ। स्वाहा कौन है? माया, योग माया, जिसकी वजह से दुनिया चल रही है। तो अभी आप लोगों को दो अक्षर समझ में आए। इस लेक्चर को वापस सुनना और अपने नोट जरूर बना लेना, अगली बार जब आप किसी को समझाएंगे आपको आसानी हो जाएगी। अब आगे कहते हैं, इन पांच नामों को जो कोई याद करता है, स्मरण करता है, तो क्या होता है? तो ब्रह्मा जी कहते हैं, यो ध्यायति रसति भजति, जो ध्यान करता है, जो भजन करता है, जो इसमें आनंद लेता है, सो अमृतो भवति, वह अमर हो जाता है। सो अमृतो भवति ती, दो बार रिपीट करते हैं। यो ध्यायति रसति भजति, जो ध्यान करते हैं, इसमें रस लेते हैं इस मंत्र में, जो इस मंत्र का भजन करते हैं, सो अमृतो भवति, वह अमर हो जाते हैं। सो अमृतो भवति इति, ये पक्की बात है कि वो अमर हो जाते हैं। ठीक है, अमर हो जाते हैं यानी वो अपने अध्यात्म, आध्यात्मिक शरीर को प्राप्त कर लेते हैं, अपने आध्यात्मिक स्वरूप को वो प्राप्त कर लेते हैं। इस मंत्र में इतनी शक्ति है। अभी मरना और अमृतत्व ये क्या है, डिफरेंस क्या है? जब तक हम शरीर में रहते हैं, शरीर भाव में रहते हैं, शरीर से अपने आप को रिलेट करते हैं, तब तक हम मर रहे हैं। लेकिन जब हम भगवान के भाव में रहते हैं तब हम मरते नहीं, हम जीते हैं। जितनी देर हम संसार में हैं मर रहे हैं, मृत्यु की ओर अग्रसर हो रहे हैं। जितनी देर हम भगवान के तरफ हैं उतनी देर हम अमरत्व की तरफ, इमॉर्टैलिटी की तरफ अग्रसर हो रहे हैं। भगवान को भूलना मृत्यु है, भगवान को याद करना अमर हो जाना। तो जो इस मंत्र का जाप कर रहा है, जो इसमें रस लेता है, लिखा है यहां पर रसती, आनंद से करता है इस मंत्र का जाप, भजती, भजन कर रहा है मस्ती में, सो अमृतो भवती, वो अमर हो जाता है, फिर वो मरता नहीं है, वो सच में जीता है। अब उसका जीना फॉरएवर है, वो जाएगा अपने धाम, भगवान के धाम जाएगा, अपने असली स्वरूप में रहेगा, उसका जीना फॉरएवर है, वो मरता नहीं, उसे मृत्यु क्या पता नहीं, वो तो जी रहा है, उसे मृत्यु पता नहीं, अपने स्वरूप को समझ गया, अपने आत्मा को देख लिया, अब और क्या है।
तो ये उत्तम भक्ति का लक्षण है जो यहाँ पर ब्रह्मा जी सनत कुमारों को बता रहे हैं। उत्तम भक्ति में ये होने लगता है कि आप निरंतर उसको जपते हैं और मंत्र जप में जपने में और आनंद और आनंद और आनंद आता है। अब कुछ और जपने की इच्छा नहीं रहती है, ऐसा लगता है बस यही मंत्र जपो बस। ऐसा व्यक्ति कहते हैं वो वो तो अमृतत्व की तरफ चला गया और उसे अब क्या चाहिए, उसे सब कुछ मिल गया जो उसे प्राप्त करना था। इस मंत्र से साक्षात श्री कृष्ण प्राप्त हो जाते हैं, उसे और क्या प्राप्त करना रह गया, वो अमृतत्व की तरफ चला गया जो इस मंत्र को निरंतर भजता रहता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। ते हो चुहु, अब कुमारों ने सुना कि अच्छा इतना, तो अब एक बात बताइए, आपने मंत्र तो बता दिया, कृष्ण बता दिया, गोविंद बता दिया, गोपीजन वल्लभ बता दिया, स्वाहा बता दिया, तो इसका रूप क्या है? अब इनके रूप भी बताइए। ते होचुहु किम तद रूपम, उनका रूप क्या है? किम रसनम, किस प्रकार से रस आता है? क्योंकि पहले कहा ना जो ध्यायति रसति भजति, तो ये वही पूछ रहे हैं कि आपने कहा ध्यान करना है, आपने कहा रस लेना है, आपने कहा भजन करना है, तो अब आप ये बताइए किस रूप का ध्यान करना है? आपने कहा रस लेना है, किसका रस लेना है? आपने कहा भजन करना है, किसका भजन करना है? पिताजी ये बताइए, ब्रह्मा जी को पूछ रहे हैं। तत्सर्वम तत्सर्वम विविदिशताम आख्याहिति, हे पिताजी, हे ब्रह्मा जी, आप हमें ये सब कुछ बताइए, हमारी बड़ी इच्छा है उस रूप के बारे में जानने की, उस रस के बारे में जानने की और उस प्रकार के जिसका हमें भजन करना है उसके बारे में जानने की। तब ब्रह्मा जी रूप प्रकट करते हैं इस मंत्र के द्वारा। तद होवाच हैरण्यः गोपवेश भ्रमा गोपवेशं भ्रामं तरुणं कल्पद्रुमाश्रितम। भगवान ब्रह्मा जी कहते हैं, ब्रह्मा जी को यहाँ पर बताया कि नाम लिया उनका हिरण्य, मतलब ब्रह्मा जी चमक रहे हैं, गोल्डन गोल्डन है, हिरण्य गर्भ है ना, इसलिए वो कहते हैं कि ये जो रूप है ये कैसा है? गोपवेश, गोप का रूप लिया है इन्होंने, काउहर्ड बॉय, गोपाल, गाय चराने वाला ग्वाला। ये जो रूप है जिस जिसकी मैं तुम लोगों से बात कर रहा हूं, ये है गोपवेश।
और इनका रंग कैसा है? कहते रंग इनका मेघ के जैसा। लिखते हैं अब्राभम गोपवेशम अभ्रामम। अभ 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 यानी क्लाउड। कहते हैं कि गोप जैसे दिखते हैं और रंग है इनका क्लाउड के जैसे, बादलों के जैसे। और क्या कर रहे हैं? और क्या है दूसरा? तरुणम, बड़े तरुण है, यंग फॉरएवर, नित्य किशोर। और क्या है? कल्पद्रुमाश्रितम, कल्पद्रुम के नीचे खड़े हैं। तो क्या रूप बताया? गोपवेश। रंग क्या बताया? मेघश्याम। उम्र क्या बताई? तरुणम, तरुण। और क्या कर रहे हैं? खड़े हैं। किसके नीचे खड़े हैं? कल्पद्रुम के नीचे खड़े हैं। कल्पद्रुम यानी कल्पवृक्ष। कल्पवृक्ष क्या होता है? जिसके सामने खड़े रह करके आपकी सारी इच्छाएं पूरी हो जाए, उसे कहते हैं कल्पवृक्ष। तो ब्रह्मा जी ने अब मंत्र, जब हम मंत्र जाप करें, कृष्ण रूप जब हम कहें तो कृष्ण रूप से हम नेत्र बंद करें और नेत्र बंद करके ब्रह्मा जी ने जिस रूप को दिखाया वो हमारे सामने प्रकट होता है। भगवान खड़े हैं, गोपवेश में खड़े हैं, भगवान मेघ श्याम रंग के हैं, भगवान तरुण हैं, भगवान कल्पवृक्ष के नीचे खड़े हैं। ये रूप बताया। आगे चलते हैं। तदिह श्लोका भवन्ति, और फिर उन्होंने एक श्लोक सुनाया। सत्पुंडरीक नयनं मेघाभं वैदुतांबरं द्विभुजं ज्ञानमुद्राढ्यं मम वनमालीनमीश्वरं गोपगोपीगवावीतं सुरद्रुमतलाश्रयं दिव्यालंकरणोपेतं रत्नपंकजमध्यगम् कालिंदी जलकल्लोल संगीत संगीमारुत सेवितं चिंतयन चेतसा कृष्णं मुक्तो भवति संसृतेः। भगवान ब्रह्मा जी कहते हैं पहले तो आप ऐसे ध्यान करना, अब इसी ध्यान के ऊपर मैं आपको एक श्लोक सुनाता हूं, उस श्लोक पर आप ध्यान करना। इस प्रकार से कृष्ण के स्वरूप का आपको ध्यान करना है। तो क्या है, कह रहे हैं कैसा स्वरूप है उनका? तद इह भवंती श्लोकः, ये श्लोक है। पुंडरीक नयनम, उनके नेत्र कैसे हैं? कमल के जैसे। मेघाभ्याम, और उनका रंग कैसा है? मेघ की जैसे। वैद्युत आंबरम, और उन्होंने जो अंबर मतलब जो कपड़े पहन कर रखे हैं, पीताम्बर, पीताम्बर कैसे हैं? बिजली के जैसे। मेघ श्याम, उसमें बिजली चमकती हो तो वो वैद्युत बिजली विद्युत की जैसे, ऐसे उन्होंने पीताम्बरी पहन करके रखी है। और क्या कहते हैं? द्विभुजम, दो हाथे हैं। ज्ञान मुद्राढ़, ज्ञान मुद्रा लेकर के हैं। ज्ञान मुद्रा ये मुद्रा होती है, ठीक है ना। तो यहाँ पर उन्होंने कहा है कि ये एक मुद्रा में यहाँ पर वो खड़े हैं ऐसे। और वनमालिनम कहते हैं, उन्होंने वनमाला पहनी हुई है। ईश्वरम, वो ईश्वर है, सभी का, सभी के ऊपर नियंता, नियंत्रण करने वाले, नियंता वही है। गोप गोपी गावावितम सुरद्रुम तलाश्रयम, कहते हैं गोप गोवितम गावावितम, कि गोप और गोपियां उनको घेर करके खड़ी हैं। और सुरद्रुमा तलाश्रयम, वही कल्प वृक्ष के नीचे खड़े हैं। दिव्यालंकार रूप दिव्यालंकारणोपेतम, उन्होंने बहुत सारे दिव्य अलंकार पहन रखे हैं। रत्न पंकज मध्यगम, और जहां वो खड़े हैं उसके आसपास ये जो कल्पद्रुम है, गोपियां घेरी हुई हैं, और ये सब कहाँ पर है? इसके आसपास बहुत सुंदर सुंदर रत्न बिछे हुए हैं, बहुत सुंदर सुंदर कमल खिले हुए हैं। और ये जो, ये जो द्वीप है जहां पर ये खड़े हैं, वो कहाँ है द्वीप? कहते हैं यमुना ने घेर के रखा हुआ है। तो कल्प अभी हम लोग फिर से ध्यान को फिर से करेंगे, ठीक है ना। अभी यमुना के वहां खड़े हुए हैं। कालिंदी जल कल्लोल संगी मरुत सेवितम, और कालिंदी का जल कल्लोल कर रहा है और वहां पर मंद मंद हवा बह रही है। मारुत सेवितम चिंतयन चेतसा कृष्णम, इस प्रकार से श्री कृष्ण का चिंतन अपनी चेतना में जो करता है, कहते हैं भवती मुक्तः, वो ऐसा जो ध्यानी होता है वो मुक्त हो जाता है। किससे? संसृतः, बार बार जन्म मृत्यु के साइकिल से वो मुक्त हो जाता है। अब आपको इस मंत्र का ध्यान बताया गया, यही ध्यान हमको चित्त में हमेशा करना चाहिए।
तो पहले क्या शुरू किया? जब मंत्र जपेंगे, कृष्ण का ध्यान करेंगे, तो श्री कृष्ण कहाँ खड़े हैं? कल्पद्रुम के नीचे। श्री कृष्ण का रंग क्या है? मेघ श्याम। श्री कृष्ण ने पीतांबरी पहनी हुई है, जैसे कि बिजली चमकती हो। श्री कृष्ण के सुंदर नयन हैं, जैसे कमल की पंखुड़ियां। श्री कृष्ण के दो हाथ हैं जो तत्व मुद्रा में है, ज्ञान मुद्रा में, और श्री कृष्ण को घेर करके गोप और गोपिकाएं हैं। अब ये इनर सर्कल आ गया, गोप गोपिकाएं, सखा सखियां, और उनको घेरे हुए हैं। ये एक द्वीप में खड़े हैं। इस द्वीप में बहुत सारे रत्न हैं और ये द्वीप यमुना के अंदर है, यमुना जी के अंदर। यमुना जी नीली नीली, उनकी लहरें कल्लोल कर रही हैं और मंद बयार, मंद मंद हवा बहती हुई पूरे वृंदावन में जा रही है। ऐसे कृष्ण का, ऐसे श्री कृष्ण का जो अपने हृदय में ध्यान करता है, ब्रह्मा जी कहते हैं कि वो जन्म मृत्यु के चक्र से मुक्त हो जाता है। तो जो मंत्र आपको मिला उससे पहला ध्यान ये ध्यान है। भगवान ने खूब ढेर सारे दिव्य अलंकार पहने हुए हैं। भगवान ने वन, भगवान को वनमाली कहा जाता है। अब एक एक अर्थ पे जाते हैं। कमल की पंखुड़ियां, भगवान के नेत्र, भगवान के हाथ, भगवान के चरण, भगवान का चेहरा भी <laughs> कमल आनंद, पद्माक्ष। क्यों कमल की उपमा देते हैं हमेशा? भगवान के नेत्र पहले चलते हैं, यहां से यहां तक लंबे लंबे, यहां से शुरू होते नेत्र कर्ण तक जाते हैं। क्यों इतने लंबे? और भगवान के नेत्र एक जगह नहीं रहते, चंचल है बहुत, कभी यहाँ देखते, कभी वहां देखते, कभी यहाँ देखते, कभी वहां देखते। राधा रानी के भी नेत्र ऐसी हैं, कभी यहाँ तो कभी वहां, तो कभी यहाँ तो कभी वहां। <laughs> कर्णांत दीर्घ नयनम, इतने लंबे नेत्र इसलिए हैं कि कोई भक्त मंदिर में कहीं कॉर्नर में खड़ा है ना, वो भी भगवान की नजरों से चूक नहीं सकता। भगवान हर तरफ देखते हैं, अपने हर एक भक्त को देखते हैं। ये दर्शाता है भगवान के कर्णांत दीर्घ नयनम। और भगवान के नेत्र कमल के जैसे। कमल का स्वभाव है शीतलता देना। कमल जल से निकला हुआ होता है, तो कमल के पंखुड़ियों में शीतलता का स्वभाव है। किसी को बुखार हो जाए तो कमल की पंखुड़ियां लो और उसके माथे पे रख दो, उसको ठंडक महसूस होती है। तो भगवान के नेत्र ऐसे हैं कि आप भगवान के नेत्र को देखते हो, आपको संसार ने तपा करके रखा है, आपके दुखों ने तपा करके रखा है, परेशान करके रखा है आपको। जब उस तपते हुए संसार से जब आप तड़पते हुए भगवान के पास जाते हैं और भगवान के नेत्र आपको देखते हैं और आप भगवान के नेत्रों को देखते हैं, भगवान के वो कमल जैसे नेत्रों को देखने से शीतलता का अनुभव होता है। तो जब हम भगवान के नेत्र देखें, ये दर्शन करने की प्रैक्टिस करना चाहिए। हमारे भगवान कोई मूर्ति नहीं, हमारे भगवान जीते जागते हैं। नेत्रों को देखा तो ठंडक महसूस होनी चाहिए और होती है, प्रैक्टिस करनी होती है। जैसे मैं आपको कह दूं गुलाब जामुन, गुलाब जामुन बड़ा अच्छा लगता है। अरे वो काला काला गुलाब जामुन है ना, ऐसे स्पंजी स्पंजी होता है और एकदम चाशनी में डुबाया हुआ हुआ होता है, वहां का गुलाब जामुन आप लेके आओ, बड़ा स्वादिष्ट होता है। अरे आप बोलोगे अरे उस गुलाब जामुन के अंदर एक ना थोड़ा पिस्ता का भी टुकड़ा डाल दो या कुछ और किशमिश का टुकड़ा डाल दो, और स्वाद आता है। फिर कोई कहेगा नहीं गुलाब जामुन में कुछ और वैरायटी आती है, हमारे यहाँ तो गुलाब जामुन का केक बनता है, बड़ा स्वाद आता है। अब जै-, जैसे मैंने गुलाब जामुन का नाम लिया <laughs> मन में पिक्चर आने लगा ना, स्वाद भी आने लगा ना। गुलाब जामुन तो सामने नहीं है, लेकिन स्वाद आ रहा है गुलाब जामुन का, मिठा चाशनी से भरा स्पंजी, कैसे आ गया? ऐसे ही स्वाद जिसको हम कहते हैं रसनेन्द्रियां, वो रसनेन्द्रिय अंदर है, सामने हो या ना हो, केवल ख्याल मात्र से उसमें आनंद आने लगता है, विचार मात्र से। तो रसनेन्द्रिय अंदर है। हम सुनते सुनते भगवान को जब हम देखें, भगवान के नेत्रों को देखें, तो हमारी जो फील करने वाली जो इंद्रिय है, ये भगवान के कमल नयन है, कमल ठंडा है, भगवान को देखते ही हमें ठंडी लग रही है, अरे इतना अच्छा लग रहा है प्रभु। भगवान के चरणों को छुए ठंड लग रही है, मतलब शीतलता प्राप्त हो रही है, मतलब सारे दुख दूर हो रहे हैं। भगवान के हाथ हमारे सर पे पड़ जाए और क्या चाहिए।
तो ये इंद्रिय हमारे अंदर है, ये ध्यान के माध्यम से हम इसको अपने आप डेवलप कर सकते हैं। डेली ये मंत्र जाप करना, और जो मैं ध्यान आपको जैसे सिखाती हूँ धीरे धीरे, one thing at a time, सब कुछ एक साथ नहीं होगा। अगर आंख पर अगर ध्यान जाता है भगवान के नेत्रों पर, वहीं टिके रहो, हिलने की जरूरत नहीं है। मंत्र जाप रुक जाए रुक जाए, कोई बात नहीं है, निहारो नेत्रों की चंचलता को निहारो। तुम मूर्ति देख रहे हो लेकिन मूर्ति मूर्ति नहीं होनी चाहिए, वो नेत्र चंचल होने चाहिए। ऐसा ध्यान, खुली आंखों से भी भगवान की मूर्ति अब पत्थर नहीं है, मूर्ति चल रही है, फिर रही है, ऐसे ध्यान, ये ध्यान हमको सिखाया जा रहा है। ठीक, तो भगवान के नेत्र कमल जैसे शीतलता प्रदान करने वाले हैं। और भगवान ने वनमाला पहनी है। वनमाला, जितने फूल वो सब लेकर के भगवान पहन लेते हैं। भगवान के बारे में कहा जाता है कभी कभी कि भगवान पांच प्रकार के फूलों की माला पहनते हैं। क्यों पहनते हैं? जो भक्त जिस भाव में है, कोई सखा भाव में है, कोई वात्सल्य भाव में है, कोई दास्य भाव में है, कोई शांत रस में है, कोई माधुर्य रस में है, जो भी भाव का है वो भाव के पुष्प भगवान धारण करते हैं। और नीचे गुच्छा होता है फूलों का जो भगवान के चरणों को छूता है बार बार। तो भगवान तो वनमाली हैं। भगवान के जो वनमाला, ये जो पुष्प हैं, ये पुष्प भगवान के अंग में गए हैं, तो ये एक से एक बढ़कर के भक्त हैं, इनका हम दर्शन कर रहे हैं। ये भक्त तरस नीचे झुक रहे बार बार भगवान के चरणों को छूने को, हम उनको नमस्कार करते हैं। जब हम दर्शन करें तो हम इस प्रकार से दर्शन करें। भगवान ने दिव्य आभूषण पहने हुए, तो ये जो दिव्य आभूषण है ये भी सारे के सारे बड़े उच्च कोटि के भक्त हैं जो भगवान ने जिनको अपने शरीर पर धारण किया है। तो भगवान को जब हम दर्शन करते हैं तो केवल भगवान ही नहीं है, भगवान के भक्त भी उनके साथ हैं, उन सभी का दर्शन हो रहा है। इस भावना से हमको दर्शन करना चाहिए।
भगवान की यहाँ जो जो उन्होंने मुद्रा बताई, ज्ञान मुद्रा बताई कि दोनों भगवान को देखते ही ज्ञान आ जाएगा, आपको सारा ज्ञान आपको मिल जाएगा, अब कुछ प्रश्न रहेंगे ही नहीं। तो ये भगवान। और दूसरे क्या बता रहे हैं फिर कि भगवान कल्पवृक्ष के नीचे खड़े हैं। बहुत बड़ी बात है। क्यों कहा कल्पवृक्ष? कल्पवृक्ष वो है जिसके पास जाते ही आपकी सारी इच्छाएं पूरी हो जाती हैं। तो जो भगवान के पास गया उसे अपने संसारी चीजों की तो चिंता होनी ही नहीं चाहिए, उसका तो टेकन केयर ऑफ है, बिंदास हो जाओ, सब मिलेगा आपको, कुछ कमी नहीं होगी। मैं सच कहती हूँ, कभी मेरे पास एक बार, मुझे कब भूलता नहीं, कभी एक कोई तो सीख रहे थे मेरे से Gita, and then that person says I will surrender myself to Krishna even though Krishna takes away everything from me. मैंने कहा ये किधर से आ गई बात? आप बोलना क्या चाह रहे हो मैं समझ रही हूँ, आपको कृष्ण की तरफ सरेंडर करना है ये मैं समझ रही हूँ, लेकिन आपके मन में ये क्यों आता है कि कृष्ण आपको गरीब बना देंगे, दुखी कर देंगे, आपसे सब ले लेंगे? पड़ी क्या है कृष्ण को आपसे कुछ लेने की? सच में आपका कुछ चाहिए क्या कृष्ण को? आप कौन से बड़े अमीर हो या क्या हो कृष्ण के आगे, जो कृष्ण आपसे आकर के आपसे चुरा लेंगे, आपसे ले लेंगे? नहीं पड़ी उनको कुछ भी। ये भ्रांतियां मन से निकाल देना कि भगवान के रास्ते चल गए तो गरीबी आ जाएगी, और गरीबी में रहेंगे तो ये भगवान याद आते हैं। ये सब बातें यहाँ नहीं है। इसीलिए बार बार कल्पवृक्ष कहते हैं कि निश्चिंत हो जाओ, चिंता रहित हो जाओ। आप भगवान के रास्ते चल पड़े, हंड्रेड परसेंट सरेंडर कर दिया, कभी कोई किसी प्रकार की कमी आपको जीवन में होगी ही नहीं। आपको जो आवश्यक है, जब जब आप हैरान हो जाएंगे, वो सारी आवश्यकता की वस्तुएं आपके लिए प्रकट हो जाएंगी। आप खुद हैरान होंगे कहां से हो रहे हैं काम, और आप अंदर जानेंगे कि मेरे मेरे कल्पवृक्ष तो भगवान है, वो दे रहे हैं। कभी कमी नहीं पड़ती भगवान के भक्तों को। इसलिए जब कभी कल्पवृक्ष का ध्यान करना, कल्पवृक्ष के नीचे भगवान खड़े हैं, तो ये ध्यान कि भगवान मुझे सब कुछ दे रहे हैं। और भगवान गोप गोपिकाओं के साथ घेरे हुए हैं। ये गोप गोपिकाएं ये जो हैं, यही हमारी सखियां हैं, यही हमारे रोल मॉडल्स हैं, जिनके चरणों में हमको रहना है, जिनका हमें आशीर्वाद मिल जाए कि हम भगवान को प्राप्त कर सके। इन्होंने प्राप्त किया है, ये हमें आशीर्वाद दे, ये हमें खींच करके लेकर जाए, ये हमें वहां पर रखे हमारे मन को, जिसे हम भी भगवान का दर्शन हमेशा नित्य करते रहे। और क्या घिरा हुआ है? कहते हैं कि यमुना जी ने घेर के रखा हुआ है। यमुना जी तो आपको पता ही क्या है, राधा कृष्ण के का साक्षात प्रेम है ये। तो ऐसा ये दर्शन रोज अपने हृदय में करना। यमुना जी, यमुना जी में आइलैंड, आइलैंड के अंदर आ, गोप गोपियां, गोप गोपियों के वहां पर खूब रत्न वत्न है, और फिर वहां पर एक आसन है, आसन के ऊपर श्री कृष्ण है, श्री कृष्ण कल्पद्रुम के नीचे है, उनको देखते ही सारा ज्ञान मिलता है। और वहां पर मंद मंद हवा बह रही है, उस हवा को भी आप लोग फील करना। जब ये हवा चलती है वृंदावन में तो भगवान के श्रीअंग से लेते हुए खुशबू, सुगंध, और वहां के फूलों की सुगंध, कमल की सुगंध, गुलाब की सुगंध, मोगरा की सुगंध, केवड़ा, चंदन, केसर, तुलसी के आ, जो पुष्प है उसके सुगंध सब लेते हुए चल रही है। ऐसी हवा का आप लोग अंदर में ध्यान करना। तो ध्यान इतना स्ट्रांग होना चाहिए कि ये पूरा का पूरा आपकी जो इंद्रियां है ना अंदर, सब फील करें, सुगंध को भी फील करें, शीतलता को भी फील करें, भगवान के नेत्रों को भी फील करें, भगवान के भावों को भी फील करें, सब ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, अरे समय हो गया। तो ये मेडिटेशन मैंने आप लोगों को सिखाया, इसका अर्थ इंग्लिश में एक बार पढ़ देती हूँ। The following verses are the meditation on Krishna's form that are meant to accompany the 18 syllable mantra. Lord Krishna's eyes are like perfect lotus petals. His bodily color is that of monsoon cloud. His garments are of lightning. He has two arms. His hands are held in the Jnana Mudra. He is wearing garland of forest flowers. He is surrounded by cowherd men, cowherd girls, and cows, and sits decorative with divine ornaments on a, on a jeweled lotus at the foot of a heavenly desire tree. He is fanned by pleasant breezes, moistened by the spray from the waters of Kalindi. Anyone who meditates on Krishna in this way will be liberated from repeated birth and death. यही भाव नरोत्तम दास ठाकुर ने अपने एक भजन में कहा है। Let me open that, अभी याद आ रहा है। वृंदा, आप लोगों ने सुना होगा, वृंदावन रम्य स्थान, गुरु चरण पदम विद्याधर यशोमती नंदन, मैं ढूंढ लेती हूँ। वृंदावन रम्य स्थान दिव्य चिंतामणि धाम। एक बार गा लेते हैं, भजन आ ही गया है मुंह में तो। वृंदावन रम्य स्थान दिव्य चिंतामणि धाम, रतन मंदिर मनु हर, तारा आवृत कालंदी राजहंसा केली करे ताहे शोभे कनक कमल। तारा मध्ये पीठ अष्टदाला बेष्टित अष्टदले प्रधान नायिका। तारा मध्ये रत्नासने बाशियाचे दुई जाने श्यामा संगे सुंदरी राधिका। ओ रूप लावण्य राशी आमी या पणीचे खाशी हास्य परिहास संभाषणे। नरोत्तम दासा नित्य लीला सुख मोये सदाई स्फुरुख मोर मने। जो भाव ब्रह्मा जी ने बताया वो नरोत्तम दास जी ने, नरोत्तम दास ठाकुर ने अपने भजन में लिखा। कहते हैं वृंदावन रम्य स्थान दिव्य चिंतामणि धाम, जिस ये जो एक वृंदावन है ये एक रम्य स्थान है, इसमें एक दिव्य चिंतामणि धाम है, उसके अंदर एक मंदिर है। कैसा मंदिर है? रतन मंदिर मनोहर। और उसके आसपास क्या है? आवृत कालिंदी नीरे। और उस मंदिर के आसपास मतलब एक दिव्य धाम है, चिंतामणि धाम है। चिंतामणि का भी अर्थ यही होता है जहां पर इच्छा पूरी हो जाए। चिंतामणि धाम है, चिंतामणि धाम में एक रतन मंदिर है। और ये कहाँ है चिंतामणि धाम? कहते हैं कालिंदी, कालिंदी के अंदर। और कालिंदी यानी यमुना जी। और उसके अंदर क्या खिले हैं? बड़े बड़े सुनहरे कमल खिले हैं और अनेकों राजहंस इस कालिंदी में क्रीड़ा कर रहे हैं। ऐसा ध्यान करना है। और इस मंदिर के अंदर तारा मध्य पीठ, इस मंदिर के अंदर एक सुनहरी पीठ है, स्वर्ण की पीठ है। और अष्टदले बेष्टित, इस सुनहरे पीठ में अष्टदल है। और उस दल में क्या हो, उस अष्टदल में क्या हो रहा है? अष्टदले प्रधान नायिका।
का। उस अष्टदल में प्रधान नायिका अष्ट सखियाँ हैं। और क्या कर रहे? तारा मदे रत्नासन, इस हेम पीठ में अष्टदल है, अष्टदल में नायिकाएं हैं और उसके अंदर एक स्वर्ण आसन है। उस रत्न आसन में कौन बैठा है? हमारे श्यामा श्याम। बसिया छे दुई जान, ये दो जन बैठे हैं। कौन? श्यामा संगे सुंदरी राधिका, श्याम और राधिका। और क्या कर रहे? वो रूप लावण्य राशि, कहते क्या रूप है, क्या लावण्य है, रूप और लावण्य की राशि यहाँ से प्रकट हो रही है, ऐसा दर्शन है। और हास्य परिहास्य संभाषण, यहाँ पर इतना हंसी मजाक संभाषण हो रहा है। कहते हैं नरोत्तम दास, नरोत्तम दासा कोय नित्य लीला सुख मोय। नरोत्तम दास कहते हैं ये जो नित्य लीला है, ये जो हास्य परिहास संभाषण है सखियों के साथ कालिंदी में, ये मेरे हृदय में सदा ही स्फुरित होती रहे। तो इसके साथ अभी हम क्लास एंड करते हैं। ये था अभी तो पहला, पहले अक्षर का ही अर्थ अभी तो हम पकड़े हैं, अभी तो पूरा जाना है, तो हम लोग अगले, अगले क्लास में भी गोपाल तापनी ही करेंगे, ठीक है।